Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हम लोग दुर्ग के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें आज हमें पढ़ना है पारिख दुर्ग के बारे में। तो पारिख दुर्ग क्या होते हैं? ऐसे दुर्ग जिनके चारों ओर खाई बनी होती है, ठीक है। तो जिनके चारों ओर खाई बनी होती है, ऐसे दुर्गों को हम क्या कहते हैं? पारिख दुर्ग कहते हैं। जिसमें है लोहागढ़। तो लोहागढ़ दुर्ग जो है ये एक ऐसा किला है जो भारतीय राज्य राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित है और राजस्थान की जो पूर्वी सीमा है उसका प्रहरी भी कहा जाता है लोहागढ़ को। यदि आप राजस्थान का मैप देखेंगे तो वहां पर भरतपुर जो है राजस्थान के पूर्व में स्थित है, इसीलिए राजस्थान की पूर्वी सीमा का प्रहरी कहा जाता है लोहागढ़ को। और इस दुर्ग का निर्माण जो है वह करवाया भरतपुर के जाट वंश के जो राजा हैं महाराजा सूरजमल, ठीक है, जिनको हम जाटों का अफलातून भी कहते हैं, जाटों का प्लेटो भी कहते हैं। तो इन्होंने 1733 ईस्वी में निर्माण करवाया था लोहागढ़ का, याद रखेंगे इसको। और ये एकमात्र ऐसा दुर्ग है जिसके चारों ओर मिट्टी की दोहरी जो प्राचीर है वो बनी हुई है, तो इसको हम मिट्टी का दुर्ग भी कह सकते हैं, ठीक है। लोहागढ़ को हम मिट्टी का दुर्ग भी कह सकते हैं। किले के चारों ओर खाई बनी हुई है जिसमें जो मोती झील है उससे सुजान गंगा नहर तक पानी लेके आया जाता है, ठीक है। और इस किले की खास बात क्या है कि इस किले में महाराजा जवाहर सिंह ने दिल्ली पर आक्रमण करके अष्ट धातु के दरवाजे 1765 ईस्वी में यहाँ लेकर आए थे। तो यहाँ पर किले में दो दरवाजे हैं, जिसमें जो उत्तरी द्वार है वो अष्ट धातु का बना हुआ है, इसको याद रखेंगे, जिसे कि जवाहर सिंह जो जाट थे वो 1765 ईस्वी में दिल्ली विजय करके और लाल किले से उतार कर लेकर आए थे। और जवाहर सिंह ने ही जवाहर बुर्ज का निर्माण करवाया था। तो याद रखेंगे लोहागढ़ के बारे में कि लोहागढ़ का जो किला है इसमें जवाहर बुर्ज का निर्माण करवाया किसने? सूरजमल ने या जवाहर सिंह ने? तो याद रखेंगे जवाहर सिंह ने यहाँ पर जवाहर बुर्ज का निर्माण करवाया था, ठीक है। और इस किले पर बहुत सारे जो हैं वो आक्रमण होते हैं, लेकिन इसे कोई भी नहीं जीत पाया था। और जो किले की जो बाहरी दीवार है वह मिट्टी की बनी हुई है, ये मैंने आपको बता दिया। एकमात्र ऐसा किला जिसके चारों ओर मिट्टी की जो दोहरी प्राचीर बनी हुई है, तो इसीलिए इसे मिट्टी का किला भी हम कहते हैं।
किले के चारों ओर खाई है, इस खाई में मोती झील से सुजान गंगा नहर का पानी भरा जाता है। इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखें। और यहाँ पर कई आक्रमण जो है वो होते हैं, लेकिन कोई भी इस किले को नहीं जीत पाया था। तो इस पर जो है वो कई पड़ोसी राज्यों, मुस्लिम आक्रमणकारियों और अंग्रेजों ने आक्रमण किया था और सभी असफल रहे थे। ये वाला आक्रमण आपको याद रखना है। 1805 ईस्वी में अंग्रेज जनरल लॉर्ड लेक ने विशाल सेना लेकर पाँच बार चढ़ाई की इस दुर्ग पर, लेकिन वह भी असफल रहा। इसके अलावा किले की जो प्राचीर है, इसमें किशोरी महल है, जवाहर बुर्ज है, जो कि जवाहर सिंह ने बनवाया था। और इसमें जो भरतपुर राज्य के जाट राजवंश के राजा हैं, उनका राज्य अभिषेक किया जाता है इस जवाहर बुर्ज में। यहाँ पर कोठी खास है, वजीर की कोठी है, दादी माँ का महल है, गंगा मंदिर है और लक्ष्मण मंदिर भी यहाँ पर है। तो याद रखेंगे इस दुर्ग के बारे में। तो चलिए अब आपके जितने भी दुर्ग थे, पारिक दुर्ग, चाहे वो जल दुर्ग हो, गिरी दुर्ग हो, धानवन दुर्ग हो, तो सभी जो है वो मैंने यहाँ पर आपको करवा दिए हैं। इसके अलावा भी अन्य दुर्ग हैं जिनको भी आपको पढ़ना जरूरी है। सबसे पहले है अकबर का किला, जो कि अकबर ने बनवाया था, इसे मैगजीन भी कहा जाता है और यह है अजमेर में। ठीक है, अकबर का किला कहाँ है? अजमेर में है और यह एकमात्र मुस्लिम पद्धति से बनाया हुआ दुर्ग है। तो यहाँ पर क्वेश्चन इस तरीके से आएगा एग्जाम में कि ऐसा दुर्ग जो कि मुस्लिम पद्धति से बनाया हुआ है तो वह कौन सा है? अकबर का किला। 1571 से बहत्तर में अकबर ने इसे बनवाया था और जो हल्दी घाटी के युद्ध की योजना यहीं पर बनी थी। सर थॉमस रो इसी दुर्ग में जहांगीर से मिलते हैं, ठीक है। और जहांगीर जो था वह भी इसी दुर्ग की खिड़की जो है इसमें बैठकर न्याय करता था। तो इस किले का निर्माण करवाया था अकबर ने, ठीक है। और कहते हैं कि अकबर जो है वो हर साल यहाँ अजमेर में आता था ख्वाजा साहब के दर्शन करने के लिए, और यहाँ तक कि जो राजपुताना थे उनके युद्धों में भाग लेने के लिए भी अकबर यहाँ आता था। तो इसीलिए अकबर ने अपने ठहरने के लिए यहाँ पर किले का निर्माण करवाया था। तो इसीलिए इसी के नाम से रखा गया इसका नाम अकबर का किला। नेक्स्ट किला जो है वह है सज्जनगढ़। तो अब कुछ किलों के नाम जो हैं वो ऐसे याद रखिए कि ये किले कहाँ पर हैं। सज्जनगढ़ का जो किला है वह उदयपुर जिले में है, चोमू का किला जयपुर में है और माधव राजपुरा का किला जो है वह कहाँ है? जयपुर में ही है, ठीक है। नेक्स्ट जो है शाहबाद किला जो कि बारां जिले में है, इसका निर्माण मुकुटमणि देव ने करवाया था।
नेक्स्ट देखिए दौसा का किला। तो दौसा का किला जो है एक गिरी दुर्ग है और यह देवगिरी पहाड़ी पर बना हुआ है। इसका निर्माण जो है गुर्जर प्रतिहार शासकों ने करवाया था। नेक्स्ट देखिए टॉडगढ़ किला। तो यह कहाँ है? अजमेर में है और इसका निर्माण जो है कर्नल जेम्स टॉड ने करवाया था। नेक्स्ट देखिए नीमराणा किला, यह अलवर ज़िले में है। डींग का किला, डींग का किला यह भरतपुर में है और इसका निर्माण भी महाराजा सूरजमल ने करवाया था। तो महाराजा सूरजमल ने एक और किले का निर्माण करवाया था जो कि था लोहागढ़। नेक्स्ट है लालगढ़, ये कहाँ है? बीकानेर में है और महाराजा गंगा सिंह ने इसका निर्माण करवाया था अपने पिता लाल सिंह की स्मृति में। तो ये कुछ दुर्ग हैं जिनके बारे में बस इतना याद रखें कि ये कहाँ पर हैं और इनका निर्माण जो है वो किसने करवाया। तारागढ़ एक हमने देखा था तारागढ़ अजमेर में और ये तारागढ़ जो है यह बूंदी में है, ठीक है। और इसका निर्माण जो है करवाने वाले थे राव बर सिंह तेरह सौ चौवन ईस्वी में। और हमने अजमेर का जो तारागढ़ देखा था जिसे हम अजमेर दुर्ग के नाम से भी जानते हैं, अजय मेरू दुर्ग के नाम से भी जानते हैं, तो उसका निर्माण करवाया था अजय राज चौहान ने, ठीक है। और जिसका नाम जो है वो तारागढ़ बाद में रखा पृथ्वीराज सिसोदिया ने। तो इस तारागढ़ में जो कि बूंदी का है, जिसका निर्माण राव बरसिंह ने करवाया था, यहाँ पर चौरासी खंभों की छतरी बनी हुई है जिसे कि राजा अनिरुद्ध ने बनवाई थी। इसके अलावा यहाँ पर रानी जी की बावड़ी भी है और इसका निर्माण भी राजा अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था। तो तारागढ़ जो बूंदी में है, यहाँ चौरासी खंभों की छतरी और रानी जी की बावड़ी, इनका निर्माण कराने वाले थे राजा अनिरुद्ध सिंह। इन्होंने अपनी जो रानी थी इनकी नाथावत जी, तो उनके लिए 1699 ईस्वी के लगभग इन्होंने निर्माण करवाया था रानी जी की बावड़ी का, ठीक है। और ये ऐसी बावड़ी है जो पूरे देश में ही नहीं बल्कि एशिया भर में ऐसी बावड़ी नहीं है। ऐसी सुंदर बावड़ी का निर्माण कराने वाले थे राजा अनिरुद्ध सिंह। तो कर्नल जेम्स टॉड जो हैं उनके अनुसार राजस्थान के सभी राजमहलों में सर्वश्रेष्ठ राजमहल किसका है? बूंदी का है, ठीक है। तो कर्नल जेम्स टॉड ने इसकी प्रशंसा में ये शब्द कहे कि राजस्थान के सभी राजमहलों में सर्वश्रेष्ठ राजमहल बूंदी का है। रूडयार्ड किपलिंग भी कहते हैं कि इसे देखकर लगता है कि इसका निर्माण जो है वो भूतों ने किया है, यानी इंसान ने नहीं किया बल्कि इसका निर्माण किसने किया है? भूतों ने किया है। तो ऐसा कहने वाले थे रूडयार्ड किपलिंग। लेकिन आपको याद रखना है कि जो अजमेर का तारागढ़ है उसके बारे में इन लोगों ने ये बात नहीं कही है, बूंदी के तारागढ़ के बारे में कही है। तारागढ़ पर्वत की ऊँची चोटी पर स्थित होने के कारण धरती से आकाश के तारे के समान दिखाई पड़ने के कारण इसका नाम पड़ा तारागढ़।
तो श्यामल दास का जो वीर विनोद है उसमें ये कहा गया है कि महाराजा क्षेत्र सिंह बूंदी विजय करने में मारे गए थे, ठीक है। तो उनकी लालसा थी बूंदी विजय करना, लेकिन वो इस प्रयास में मारे जाते हैं और उनका बेटा होता है राणा लाखा। तो ये राणा लाखा जो है यह भी बूंदी विजय करने की प्रतिज्ञा करता है, लेकिन बहुत सारे प्रयास करने के बाद भी बूंदी पर अधिकार नहीं कर पाता है। तो ये क्या करता है कि मिट्टी का एक नकली दुर्ग जो है वो बनवाता है, उसको तुड़वाकर अपनी प्रतिज्ञा पूरी करता है। तो ये सभी कथन जो है किसके हैं, वीर विनोद के अनुसार है कि ये सभी जो है असफल रहे थे इस दुर्ग को प्राप्त करने में। लेकिन तारागढ़ का जो किला है इस पर कभी मेवाड़ के शासकों का अधिकार देखने को मिलता है, कभी मालवा के जो सुल्तान थे उन्होंने भी अधिकार इस पर किया था, ठीक है। और उसके बाद जो है इस पर महमूद खिलजी जो है वह भी अधिकार करता है और जब महाराणा कुंभा का समय आता है तो वह भी बूंदी दुर्ग पर अधिकार करते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपका ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट होता है। बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी हैं और इन नोट्स को आप बार-बार पढ़ते रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ हम नेक्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। Thank you.